What's up guys, I hope you are doing well. I am VeeR, welcome to Study Lover family. आज का लेक्चर स्टार्ट करते हैं एक काफी इंपॉर्टेंट डे के साथ में, जो कि काफी खतरनाक और एक तरीके से दुख भरा डे भी आप लोग इसको बोल सकते हैं। इंपॉर्टेंट इसलिए बोला क्योंकि इससे रिलेटेड कई बार एग्जाम में क्वेश्चन पूछे गए हैं, तो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। वैसे ये दिल को दहला देने वाली एक घटना है जो कि हमारी हिस्ट्री में हमारी कंट्री के सिटीजन को झेलनी पड़ी। तेरह अप्रैल 1919 यानी कि बैसाखी का दिन, लोग जो है वो प्रोटेस्ट करने के लिए इकट्ठा हुए थे जलियांवाला बाग में, और यहाँ पर एक काफी खूंखार दरिंदा जिसका नाम था जनरल डायर, इसके द्वारा अंधाधुंध फायरिंग की गई लोगों के ऊपर, और वो प्रोटेस्ट कर रहे थे रोअल्ट एक्ट को लेकर, एक ऐसा एक्ट जो कि बिना किसी कंडीशन के लोगों को गिरफ्तार करता था और जेल में डाल देता था। उस एक्ट के तहत यहाँ पर प्रोटेस्ट किया जा रहा था। और सबसे बड़ी बात यहाँ पर यह है कि दो इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटी को गिरफ्तार किया गया, एक तो सत्यपाल सिंह और दूसरा यहाँ पर यह है सैफुद्दीन किचलू। तो इनके नाम आप लोग याद रखते हैं, सत्यपाल और सैफुद्दीन किचलू, जो नेशनल लीडर थे उस टाइम पर, इनको गिरफ्तार किया गया और उसी के लिए यहाँ पर यह प्रोटेस्ट चल रहा था। ये इतना एवरग्रीन क्वेश्चन है कि कई बार ये पूछा जा चुका है दोनों पर्सनैलिटी का नाम, कि किस दो पर्सनैलिटी के नाम आप लोगों को बताने हैं जो कि मेनली जिसकी वजह से प्रोटेस्ट करने के लिए लोग जो है यहाँ पर इस पर्टिकुलर बाग में इकट्ठा हुए थे। बच्चे, औरतें और बूढ़े और जवान सब इकट्ठा हुए थे यहाँ पर, पर लेकिन जब गोली चलाई गई तो कोई निकलने का रास्ता वहां से नहीं मिला लोगों को, क्योंकि जिस रास्ते से अंदर गए थे वही रास्ता यहाँ पर निकलने का था और गेट पर खड़ा था जनरल डायर अपनी टीम के साथ में और अंधाधुंध फायरिंग यहाँ पर चल रही थी। तो ये काफी बड़ा मैसेकर है और इसी के चलते जो यूके है उससे बार बार बोला जाता है कि माफी मांगो, पर लेकिन यूके की गवर्नमेंट कभी माफी नहीं मांगती है। वो बोलती है ये एक दुखद घटना थी, पर लेकिन माफ मांगने से हमेशा वो मना कर देती हैं। तो ये कंडीशन भी आप लोग हल्का सा आइडिया रख सकते हैं। आइए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट ये क्वेश्चन के आंसर एक बार आप लोग देख लीजिए, पहले एक बार अटेम्प्ट कर लीजिए। अल्जीरिया के नए प्रेसिडेंट चुने गए हैं शॉर्ट टर्म टाइम पीरियड के लिए, ओनली इलेक्शन कंडक्ट कराने के लिए। उन पर्सनैलिटी का नाम क्या है, काफी इंपॉर्टेंट है क्योंकि काफी लंबे समय बाद यहाँ पर ये चेंज हुए हैं। इसराइल के कौन से प्राइम मिनिस्टर हैं जो फिर से यहाँ पर चुनकर आए हैं इसराइल में, ये आप लोगों को बताना है। आगे जो बात की जा रही है यहाँ पर ब्लैक होल की जो फर्स्ट टाइम इमेज ली गई वो कितनी टेलीस्कोप के द्वारा मिलकर यहाँ पर ये इमेज ली गई। यूके और यूरोपियन यूनियन, तो यूके और यूरोपियन यूनियन की जब बात करते हैं ये एग्री हो गए एक्सटेंड करने के लिए ब्रेग्जिट। ब्रेग्जिट क्या है, ब्रिटेन का यूरोपियन यूनियन से बाहर निकलना। तो कब तक यहाँ पर इसको पोस्टपोन किया है, जो कि मार्च के महीने में कंप्लीट होने वाला था। नेपाल की बात की जाए तो नेपाल ने यहाँ पर एक्सपर्ट ग्रुप की बात की है जो कि माउंट एवरेस्ट की हाइट नापेगा। ये माउंट एवरेस्ट की हाइट एक बार नापी जा चुकी है 8848 मीटर उन्नीस सौ चौवन में। किस कंट्री के द्वारा ये नापी गई थी जो कि अब तक यहाँ पर वैलिड थी ऑल ओवर वर्ल्ड। अब यहाँ पर 2015 में अर्थक्वेक आया तो उसके बाद में बोला गया फिर से इसकी हाइट नापनी है, तो यहाँ पर ये आप लोगों को बताना है कि कौन सी कंट्री के द्वारा पहले यहाँ पर ये नापी गई थी। इसी के साथ में कौन सी कंट्री की पार्लियामेंट के द्वारा अभी रिसेंटली सेमी ऑटोमेटेड वेपन और असॉल्ट राइफल को यहाँ पर अभी चर्च में जो अटैक हुआ कई सारे लोग मारे गए, उसकी वजह से ऑल टाइप ऑफ वेपन यहाँ पर बैन कर दिए हैं। और सबसे बड़ी बात यह इनको वापसी खरीदने की भी बात की गई है जो कि इनकी इकोनॉमी पर काफी इंपैक्ट डालने वाले हैं, तो ये भी काफी इंपॉर्टेंट है।
नेक्स्ट बात की जा रही है संजय नेशनल पार्क के बारे में, कहां पर लोकेटेड है, पहला क्वेश्चन ये आप लोगों को बताना है, क्योंकि ये दो राज्य में लोकेटेड है। एक तो मैंने बता दिया मध्य प्रदेश है, जो कि मध्य प्रदेश में कोरैया, सिंधी और सिंगरौली ये डिस्ट्रिक्ट है। इसी के साथ में एक और राज्य के बॉर्डर पर यह पड़ता है, यानी कि दो राज्य को मिलाकर यहाँ पर यह नेशनल पार्क कंप्लीट होता है। तो दूसरे राज्य का नाम आप लोगों को बताना है। ये थे टोटल क्वेश्चन। नीचे कमेंट बॉक्स में अपना स्कोर जरूर लिखेगा। अब मैं आप लोगों को यहाँ पर आंसर बताऊंगा, और उसी के साथ में अगर आप लोगों के मार्क्स कम भी आते हैं तो परेशान होने की जरूरत नहीं है, पढ़ाई करते रहिए और रिविजन को मत भूलिए। ओके, आगे बढ़ता हूं। तो नेक्स्ट यहां पर जो बात की जा रही है अब्दुल कादर बंसला, तो ये इनका नाम आप लोग याद रखते हैं, जो कि इंटरिम प्रेसिडेंट यहां पर बनाए गए इलेक्शन कराने के लिए। 4 जुलाई से यहां पर इलेक्शन होने वाले हैं। बेंजामिन नेतन्याहू इजराइल के प्रेसिडेंट फिर से यहाँ प्राइम मिनिस्टर फिर से यहाँ पर इलेक्ट होकर रहे हैं और ये इनकी पांचवी टर्म होने वाली है। और ये माना जा रहा है कि पैलेस्टीन के साथ में और रिलेशन बर्बाद होने वाले हैं, क्योंकि पैलेस्टीन और इजराइल के रिलेशन काफी बर्बाद है जब से बेंजामिन नेतन्याहू है और जेरूसलम को पैलेस्टीन इजराइल कैपिटल बना दिया गया है। और उसी के साथ में गोलन हाइट जो कि सीरिया से छीनी थी वो भी बोला गया कि इसराइल का पार्ट है। तो काफी कुछ यहाँ पर चीजें देखने को मिल रही हैं। आठ टोटल टेलीस्कोप के द्वारा मिलकर ब्लैक होल की यहाँ पर फर्स्ट एवर इमेज यहाँ पर निकाली गई। इसी के साथ में यूरोपियन यूनियन और यूके एक्सटेंड करने के लिए यहाँ पर एग्री हो गए हैं। अक्टूबर थर्टी फर्स्ट यहाँ पर डेट है, जो कि आप लोग याद रखते हैं, किसके लिए, ब्रेग्जिट के लिए। इंडिया है वो कंट्री जिसने फर्स्ट टाइम यहाँ पर इसकी माउंट एवरेस्ट की हाइट नापी थी 8,848 मीटर उन्नीस सौ चौवन में। अब तक यही वैलिड थी। अब नेपाल फिर से इसकी हाइट नापना चाहता है। न्यूजीलैंड की पार्लियामेंट के द्वारा ऑल टाइप ऑफ वेपन यहाँ पर जो सेमी ऑटोमेटेड या फिर असोल्ट राइफल को बैन करने की बात की है यहाँ पर। छत्तीसगढ़ और मध्य प्रदेश में पड़ता है यहाँ पर संजय नेशनल पार्क, तो इसका नाम आप लोग याद रख सकते हैं क्योंकि दो राज्य के बीच में ये पड़ता है, तो फ्रीक्वेंटली ऐसे क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं। आगे बढ़ते हैं, इंपॉर्टेंट शॉर्ट News यानी कि छोटी छोटी मगर मोटी बातें। सबसे पहली News निकल कर आ रही है यूनिसेफ की रिपोर्ट के बारे में। यूनिसेफ के द्वारा एक रिपोर्ट निकाली गई, खासकर फोकस थी बांग्लादेश के ऊपर। तो बोला जा रहा है इस रिपोर्ट को नाम जो दिया गया है एक gathering storm climate change cloud the future of children in Bangladesh, तो ये है इस रिपोर्ट का नाम। इसमें यहाँ पर यह बोला जा रहा है कि क्लाइमेट चेंज की वजह से जो साइक्लोन आ रहे हैं, डिजास्टर आ रहे हैं, फ्लड आ रही है या सूखा पड़ रहा है, बांग्लादेश में बहुत भयानक इंपैक्ट पड़ रहा है, खासकर चौंसठ डिस्ट्रिक्ट में बांग्लादेश के अंदर। इसकी वजह से वनरेबल कंडीशन हो गई है बांग्लादेश के अंदर में, और पर्टिकुलर जो सेक्शन है यहाँ पर ये काफी प्रॉब्लम फेस कर रहा है, क्योंकि एक आइलैंड कंट्री है, बहुत सारे आइलैंड है यहाँ पर, और यहाँ पर खासकर मानसून आता है या फिर कोई साइक्लोन आता है, बे ऑफ बंगाल वाले रीजन में मैक्सिमम आप लोगों को चीजें देखने को मिलती हैं। तो ये फोकस किया गया है बांग्लादेश के ऊपर, आइडिया आप लोग रख सकते हैं। हमारी कंट्री की फुटबॉल टीम जो है यहाँ पर सेकंड News में ये बोला गया है कि दो हज़ार बाईस, दो हज़ार बीस में जो ओलंपिक होने वाले हैं उसके लिए क्वालिफाई नहीं कर पाई है, ठीक है। तो ये काफी इंपॉर्टेंट है यहाँ पर, तो ड्रॉ हो गया। और जो यहाँ पर म्यांमार की जो बेटर रैंकिंग थी पहले की कंपेयर में, तो म्यांमार यहाँ पर आगे निकल गया।
हमारी कंट्री यहाँ पर पीछे रह गई, ठीक है। तो इसके बारे में आप लोग आइडिया रख सकते हैं। नेक्स्ट एक थोड़ी खुश करने वाली खबर है यहाँ पर, चाइना आने वाले टाइम में सून अलाउ करेगा यूएन टेररिस्ट टैग मसूद अजहर के लिए। और ये एक्सक्लूसिव रिपोर्ट निकल कर आ रही है क्योंकि चाइना के ऊपर काफी प्रेशर पड़ चुका है ऑल ओवर वर्ल्ड से, और आप लोग कंडीशन जानते हैं। रिसेंटली अभी यूएसए ने सबके सामने खुले आम चाइना को दोगला व्यवहार करते हुए बोला, क्योंकि खुद की कंट्री में जो मुस्लिम है उनके लिए वो उनको प्रोटेक्ट करने की बात नहीं कर रहा है और दूसरी कंट्री के मुस्लिम को प्रोटेक्ट करने की बात कर रहा है। अपनी कंट्री में दस लाख से ज्यादा मुस्लिम पर अत्याचार वो कर रहा है। तो इस तरीके से यहाँ पर, और वो भी ऐसे मुस्लिम को प्रोटेक्ट करने की बात कर रहा है कि जो असलियत में मुस्लिम है ही नहीं है, क्योंकि एक अलग तरीके से अगर देखा जाए रिलीजन के नाम पर जो यहाँ पर इस तरीके की टेररिस्ट एक्टिविटी की जाती है, वो जो इंसान होते हैं उनका कोई रिलीजन नहीं होता है। तो इस तरीके से आप लोग यहाँ पर देखते हैं इस ऐसे इंसान को यहाँ पर प्रोटेक्ट करने की कोशिश की जा रही है, तो अब इसको अलाउ किया जाएगा, ये एक अच्छी बात है। साइंटिस्ट के द्वारा यहाँ पर अभी एक स्मार्टफोन के साइज की एक सिस्टम डेवलप किया गया है जो कि जो खतरनाक केमिकल है उनका पता लगा सकेगा। ये जो यहाँ पर काम करेगा इसको नाम दिया गया है यहाँ पर स्पेक्ट्रोमीटर्स। ये यहाँ पर लाइट स्प्लिट करेगा और उसके बेस पर यहाँ पर पता लगाएगा क्या यहाँ पर चीजें होने वाली हैं। सबसे बड़ी बात यहाँ पर यह सस्ता है और यूएसए के द्वारा यहाँ पर यह डेवलप किया गया है। आसानी से यहाँ पर एक्यूरेसी बनाई जा बनाई जा सकेगी, यानी कि आसानी से उसका पता लगाया जा सकेगा। तो यूएसए के साइंटिस्ट के द्वारा यहाँ पर यह इंफॉर्मेशन दी गई है जो कि एक इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन आप लोग बोल सकते हैं। YouTube आज की डेट में एक बहुत बड़ी मार्केट यहाँ पर हो चुका है हमारी कंट्री में। आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर लगभग कोई भी इंसान अगर कोई फ्री टाइम में बैठा होता है तो वो YouTube खोल लेता है, भले ही कुछ देखना हो या ना देखना हो, कभी जोक्स के लिए तो कभी मूवीज के लिए, कभी ट्रेलर के लिए तो कभी किसी चीज के लिए। इस तरीके से ताकदर आज के डेट में लोग YouTube यूज कर रहे हैं कि लगभग उनके जो फोन का मोबाइल डेटा है पचासी परसेंट की करीब यहाँ पर आज के में जो मोबाइल डेटा है वो इसी के लिए कंज्यूम हो रहा है, बाकी का पंद्रह परसेंट अलग अलग चीजों में यहाँ पर जाता है। तो इस कदर यहाँ पर चीजें देखने को मिल रही हैं। आने वाले टाइम में और लार्जेस्ट स्केल पर यहाँ पर चीजें देखने को मिलेगी। दो सौ पैंसठ मिलियन मंथली एक्टिव यूजर है इंडिया में YouTube के, तो ये बहुत बड़ी बात है और खासकर बहुत सारे एरिया में इसका फायदा भी हो रहा है। एजुकेशन जो कि लोगों को घर पर आज के डेट में मिल रही है, वो पहले किसी पर्टिकुलर सिटी में जाकर पैसा खर्च करना पड़ता था। आज के डेट में अवेयरनेस ज्यादा है लोगों को, पहले कोई भी बेवकूफ बना लेता था, जरा सी देर में अवेयरनेस फैलाई जाती है, पर लेकिन उसी तरीके से जिस चीज़ के कुछ फायदे होते हैं नुकसान भी होते हैं। इतनी तरीके से फेक न्यूज़ भी इतनी ज़्यादा स्केल पर फैल रही है, वो भी एक बहुत बड़ा रीजन है, तो उसको भी हम लोग कंट्रोल कर सकते हैं। यानी कहने का मतलब यहाँ पर है कुछ चीज़ के फायदे नुकसान होते हैं। इस तरीके से मोबाइल अगर आप लोग इफेक्टिवली यूटिलाइज करेंगे तो दुनिया भर के फायदे हैं, शायद ही कोई ऐसी डिवाइस होगी जितने मोबाइल जितने फायदे हैं। पर लेकिन अगर नेगेटिवली अगर यूज करने पर आ जाओगे, इतना ज़्यादा टाइम बर्बाद, इतना ज़्यादा डिप्रेशन आप लोग उसमें आ जाओगे, अगर चौबीस घंटे मोबाइल में लगे रहोगे पता भी नहीं चलेगा कि लाइफ कब बर्बाद हो गई है। तो वो भी एक तरीके का एडिक्शन हो जाता है। एडिक्शन किसी भी चीज़ का बर्बाद कर देता है इंसान को, चाहे वो किसी भी चीज का क्यों ना हो। लाइफ हमेशा एक बैलेंस लाइफ होनी चाहिए। YouTube यूज करना है तो आप लोगों को पता होना चाहिए कितने घंटे आप लोगों को कौन सी वीडियो देखनी है और क्या आप लोगों को उससे फायदा होने वाला है। अगर कुछ सीख रहे हैं तो सही है, वरना फालतू में अपना टाइम वेस्ट YouTube पर बर्बाद न करें। टाइम डिवाइड कर दीजिए कि इतना टाइम YouTube को देना है, इसके बाद हम लोगों को खोलना नहीं है। ये सुजैन है यहाँ पर YouTube की सीईओ, जिसके द्वारा यहाँ पर ये इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड कराई गई है। आप लोग इनका नाम भी याद रख सकते हैं। ओके, आइए अब आगे बढ़ते हैं। आगे यहाँ पर काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के आंसर आप लोगों के द्वारा दिए गए, तो इसके बारे में यहाँ पर नजर डाल लेते हैं। सबसे पहले रेमिटेंस के बारे में, हमारी कंट्री वर्ल्ड में सबसे ज्यादा रेमिटेंस अचीव करने वाली कंट्री है, दूसरे नंबर पर चाइना और तीसरे नंबर पर है मैक्सिको। दूसरा ये काफी कंफ्यूजिंग क्वेश्चन है, तो थोड़ा आप लोग माइंड में इसको क्लियर कर लीजिए। इंडिया का हाईएस्ट पीक आप लोग के टू गॉडविन ऑस्टिन आप लोग बोल सकते हैं। ये जम्मू और कश्मीर में पाक ऑक्यूपाइड एरिया में है। अगर स्पेसिफिकली क्वेश्चन में वो नहीं बोलता है कि पाक ऑक्यूपाइड एरिया को छोड़कर कौन से एरिया में हमारे यहाँ पर सबसे हाईएस्ट पीक है, तो आप लोग इसी को बोलेंगे, क्योंकि पाक ऑक्यूपाइड एरिया हमारा ही एरिया है, ठीक है। और अगर वो स्पेसिफिकली बोलता है कि पाक ऑक्यूपाइड एरिया को हटा देते हैं, तो कंचनजुंगा ये सिक्किम में, ये हमारी कंट्री का हाईएस्ट पीक आप लोग बोल सकते हैं। वैसे नॉर्मली वर्ल्ड में सबसे हाईएस्ट हो गया कौन सा हो गया, माउंट एवरेस्ट, दूसरे नंबर पर के टू, और हमारी कंट्री में अगर देखेंगे यहाँ पर ये हो गया कंचनजुंगा सिक्किम में। ओके, तो तीनों के नाम आप लोग याद रख सकते हैं। अगर हम लोग अपनी कंट्री में करेंसी की बात करें, डिनोमिनेशन नोट की बात करें, तो एक, दो, पांच, दस, बीस, पचास, सौ, दो सौ, पांच सौ और यहाँ पर 2000 के नोट हैं। तो टोटल मिलाकर 10 डिनोमिनेशन आज के में हम लोग यूज कर रहे हैं। 500 का अभी बंद हुआ था, फिर से आ गया, पर लेकिन 1000 का नोट नहीं आया, उसकी जगह 2000 का आ गया। तो ये आप लोग हल्का सा आइडिया यहाँ पर रख सकते हैं, कम से कम इतना तो आइडिया आप लोग को होना ही होना चाहिए। ओके, आइए अब आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट जो News है यहाँ पर, ये जो बात कर रहे हैं ये नेशनल और इंटरनेशनल News के ऊपर हम लोग नजर डालते हैं। सबसे पहली News यहाँ पर आ रही है डिलीवरी सर्विसेज के बारे में, यानी कि अगर आज के डेट में आप लोग कुछ लेना चाहते हैं, डिलीवरी किसी भी कंपनी से आप लोग कुछ खरीद रहे हैं तो घर पर ही डिलीवरी की जाएगी। ये एक्सपेरिमेंट किया गया है यहाँ पर, एक सर्विस, एक सर्विस डिलीवरी है जिसका नाम है विंग। ये गूगल के द्वारा ऑन की जाती है। गूगल की कौन सी कंपनी है? अल्फाबेट। अल्फाबेट है गूगल की parent company, parent company Alphabet है, उसी के अंदर गूगल, ये सारे इसके जो भी और दूसरी कंपनी है इसी के अंदर आते हैं। तो कैनबरा ऑस्ट्रेलिया में ये सर्विस फ्लाइंग ड्रोन की हेल्प से यहाँ पर प्रोवाइड कराएगी। फूड डिलीवरी सर्विस या फिर जो भी यहाँ पर देखने को मिलेगा आने वाले टाइम में, ये यहाँ पर प्रोवाइड कराएगा। ऑस्ट्रेलिया का सिविल एविएशन सेफ्टी अथॉरिटी के द्वारा अप्रूवल दिया गया टेस्टिंग करने के लिए। आगे आने वाले टाइम में देखने को मिलेगा किस लेवल पर यहाँ पर ये चीजें अलाउ कर पाते हैं। पर लेकिन देखिए कुछ ना कुछ नुकसान भी यहाँ पर देखने को मिलेंगे। अभी पृथ्वी पर यहाँ पर आप लोग अगर धरती पर आप लोग देखेंगे कितना ज्यादा कंजेशन देखने को मिलता है, कितनी सारी दुनियादारी, गाड़ी, ऑटो या फिर आप लोग यहाँ पर देखिए बाइक्स वगैरह, तो कितना यहाँ पर एक तरीके से भीड़ देखने को मिलती है। अगर ऐसी चीजें आने वाले टाइम में अलाउ की गई बहुत लार्ज स्केल पर, तो अलग अलग एरिया में आप लोगों को देखने को मिलेगा यही कंडीशन स्पेस में भी बन सकती है। ठीक है, तो देखते हैं कैसे इसको आगे चल के टैकल किया जा सकता है। तो फिलहाल अभी यहाँ पर ये ऑस्ट्रेलिया में कैनबरा में जो देखने को मिला, तो यहाँ पर अभी हंड्रेड एलिजिबल होम है जिस पर यह सर्विस प्रोवाइड कराई गई। ठीक है, तो ये आप लोग आइडिया रखते हैं, यानी कि आगे जो सर्विस आएगी जितना टाइम है आप लोगों को बोल दिया जाएगा उतने ही टाइम में पहुंच जाएगी, क्योंकि रास्ते में ट्रैफिक का सामना उसको नहीं करना पड़ेगा। एक अच्छी बात बोल सकते हैं। विकिलीक्स के फाउंडर जूलियन असांज को यहाँ पर गिरफ्तार कर लिया गया है, क्योंकि अब तक इक्वाडोर की एम्बेसी में लंदन में ये यहाँ पर थे, पर लेकिन अब जो है यहाँ पर इनकी जो इनको जो प्रोटेक्शन दे रखा था इक्वाडोर ने, वो प्रोटेक्शन यहाँ पर हट गए हैं इनके ऊपर। अब इनके ऊपर केस चलेगा और ये फाउंडर हैं विकिलीक्स के, विकिलीक्स के फाउंडर हैं, ये आप लोग याद रखिएगा। एक तरीके की ऑर्गेनाइजेशन है जो कि इंफॉर्मेशन रिवील करती है, जो कि खासकर क्लासिक इंफॉर्मेशन होती है, नॉर्मली कई सारी कंट्री पर बहुत ज्यादा इंपैक्ट वो इंफॉर्मेशन डाल देती है। तो ये इनके द्वारा यहाँ पर रिवील की गई थी, तब से यहाँ पर अपनी जान बचाकर ये रह रहे थे इक्वाडोर की एम्बेसी में जो कि जो कि लंदन में है, अब यहाँ पर हटा लिया गया है। तो अब देखते हैं आगे आने वाले टाइम में इनके साथ में क्या होगा, छोड़ा जाएगा या मारा जाएगा, वो देखने वाली बात होगी। राज्य की न्यूज के ऊपर नजर डालते हैं तो यहाँ पर राज्य की जो न्यूज है उसमें ये काफी इंपॉर्टेंट है। वेस्ट बंगाल के अंदर एक मूवी जो रोक दी गई थी वेस्ट बंगाल गवर्नमेंट के द्वारा, सुप्रीम कोर्ट ने उसको अलाउ कर दिया है। मूवी का नाम है यहाँ पर बॉबी शूटर भूत, ये वेस्ट बंगाल की गवर्नमेंट के द्वारा बैन कर दी गई थी। अब यहाँ पर 20 लाख रुपए का फाइन लगाया गया है और ये फाइन इनको देना पड़ेगा प्रोड्यूसर को और जो हॉल ऑनर है उनको, क्योंकि उनके फंडामेंटल राइट का इनके द्वारा हनन किया गया है। ये यहाँ पर अनिक दत्ता है जिनके द्वारा यहाँ पर ये मूवी डायरेक्ट की गई है। 15 फरवरी को रिलीज होने वाली थी, पर लेकिन जैसे ये रिलीज हुई इसको यहाँ से हटा दिया गया मल्टीप्लेक्स और सिंगल स्क्रीन से। ये कई सारे कमेंट करती हैं यहाँ पर पॉलिटिशियन के ऊपर भी, तो इसलिए यहाँ पर काफी इश्यू बन गया था, इसकी वजह से ये रोक दी गई। पर लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने ऐसा कुछ भी इसके अंदर नहीं पाया कि इसको बैन कर देना चाहिए, तो इसलिए ये काफी न्यूज में थी। हल्का सा आइडिया आप लोग रख सकते हैं। इंटरनेशनल रिलेशन की बात करते हैं, इंडिया और पाकिस्तान के इंटरनेशनल रिलेशन की बात की जा रही है। 2200 वीजा अलाउ किया गया है पाकिस्तान की साइड से इंडिया के लिए, ताकि बैसाखी फेस्टिवल का सेलिब्रेशन जो कि 12 से लेकर 21 तक चलने वाला है उसको एंजॉय किया जा सके। तो यहाँ पर ये जो है दोनों कंट्री में खासकर बालाकोट स्ट्राइक के बाद में काफी कंडीशन खराब हो गई थी और उसके बाद में कई सिचुएशन प्रॉब्लम में आ गई थी, तो उसके चलते हुए अब यहाँ पर थोड़ी सी नॉर्मल सिचुएशन करने की कोशिश की जा रही है। तो पिलग्रिमेज हमारी कंट्री से पाकिस्तान में जाएंगे और इस तरीके से देखते हैं किस तरह सिचुएशन को आगे समझा जाता है। इसी के साथ में 360 फिशरमैन भी पाकिस्तान के द्वारा रिलीज करने की बात की गई है, जबकि इंडिया ने 1000 के करीब यहाँ पर बोला था कि उनको आप लोग छोड़ दीजिए, पर यहाँ पर अभी बोला गया है ये 360 के करीब रिलीज करने की बात की गई है, तो ये भी काफी इंपॉर्टेंट है। यानी कि नॉर्मल रिलेशन करने की कोशिश की जा रही है पाकिस्तान की साइड से, देखते हैं किस हद तक हम लोग इसको नॉर्मल कर पाते हैं। नेक्स्ट बात करते हैं गवर्नमेंट की स्कीम के बारे में। ये स्कीम जो है यहाँ पर हमारी कंट्री के द्वारा जो प्रोजेक्ट चलाया जा रखा है नेपाल में, तो उसकी बात यहाँ पर की जा रही है। 25 बेड ये यहाँ पर मैटरनिटी हॉस्पिटल हमारी कंट्री के द्वारा स्मॉल डेवलपमेंट प्रोजेक्ट के तहत ये नेपाल के लिए डेडिकेट किया गया। हमारी कंट्री के जो एम्बेसडर है नेपाल में, इनका नाम है यहाँ पर मंजीत सिंह पुरी, तो इनके द्वारा इनोग्रेट यहाँ पर किया गया है, जो कि हॉस्पिटल यहाँ पर होगा। ये Chandra Narayan Yadav memorial maternity hospital जो कि यहाँ पर सिरसा डिस्ट्रिक्ट में देखने को मिलता है, ठीक है। इसी के साथ में यहाँ पर हॉस्पिटल जो रहेगा यहाँ पर मैटरनिटी हेल्थ केयर प्रोवाइड कराएगा। लगभग 50 विलेज जो डेवलपमेंट कमेटी है अराउंड दिस डिस्ट्रिक्ट, इनको ये हेल्प पहुंचाने वाला है, ठीक है। तो ये जो यहाँ पर मेमोरियल ट्रस्ट है जिसका नाम चंद्र नारायण यादव मेमोरियल ट्रस्ट बोला गया है, जो कि एक एनजीओ है, नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन है, वो यहाँ पर वर्क करने वाली है, ठीक है। तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा 26.9 मिलियन का नेपाली रुपए का ग्रांट इसको दिया गया था, तो काफी अच्छी बात आप लोग ये बोल सकते हैं। आगे चलते हैं, नेक्स्ट जो बात की जा रही है ये न्यूज निकल कर आ रही है अवार्ड और ऑनर के बारे में। तो यहाँ पर प्रेस्टीजियस सारावती समन 2018 की बात ये की जा रही है। तो के शिवा रेड्डी जो तेलुगु पोएट है, इनको यहाँ पर ये दिया गया है प्रेस्टीजियस सारावती समन 2018, जिनकी पोएट्री का कलेक्शन का टाइटल है यहाँ पर पेक्काकी ओटिग्लाइट। तो इसके लिए यहाँ पर इसका टाइटल की जो इनकी ये पोएट्री है इसके लिए इनको दिया गया है। नॉर्मली 15 लाख रुपए यहाँ पर देखने को मिलते हैं और ये के के बिरला फाउंडेशन के द्वारा उन्नीस इक्यानवे में इसको स्टार्ट किया गया था, यानी कि हमारी कंट्री में प्राइवेटाइजेशन, लिबरलाइजेशन, ग्लोबलाइजेशन आया तभी यहाँ पर ये अवार्ड स्टार्ट किया गया। ऐसे आप लोग इसको याद रख सकते हैं। Outstanding literary work Indian language में अगर कोई करता है और वो पब्लिश करता है लास्ट दस साल में, तो उसका एक एनालिसिस किया जाता है और उसके बेस पर यहाँ पर ये अवार्ड दिया जाता है के के बिरला फाउंडेशन के द्वारा, ठीक है। तो इसके बारे में आप लोग आइडिया रख सकते हैं। तो साउथ इंडिया में ये जो के शिवा रेड्डी, इनको यहाँ पर अभी ये अवार्ड दिया गया है। ओके, आगे चलते हैं, आगे बात करते हैं एक पर्सन इन News के बारे में। एक दुखद घटना है यहाँ पर, केरला कांग्रेस चेयरमैन जो फॉर्मर स्टेट फाइनेंस मिनिस्टर भी रह चुके हैं के एम मनी, तो इनकी रिसेंटली अभी डेथ हो गई है, तो इनके बारे में आप लोग याद रखते हैं। 86 ओल्ड ईयर थे ये यहाँ पर, और यहाँ पर कई तरीके की यहाँ पर जो डिजीज थी उससे ये ग्रसित थे। तो यहाँ पर देखिए सबसे बड़ी बात यहाँ पर ये पूछी जाती है नॉर्मली पर्टिकुलर पर्सनैलिटी का नाम और किस फील्ड से रिलेटेड है, तो ये एक पॉलिटिशियन थे। और इससे भी बड़ी बात यह है जिस कॉन्स्टिट्यूएंसी को ये प्रेजेंट करे थे 54 ईयर तक without break till the death इन्होंने उसको रिप्रेजेंट किया है। तो इससे समझ में आता है कि कितना जेन्युइन बंदा था ये, जिसके द्वारा यहाँ पर इस तरीके से इतने लंबे समय तक जिसको कोई सपोर्ट यहाँ पर कर रहा है। नेशनल पार्क के बारे में नजर डालते हैं। आज का जो नेशनल पार्क है यहाँ पर यह है Indravati national park. Indravati national park ये यहाँ पर बीजापुर डिस्ट्रिक्ट छत्तीसगढ़ में देखने को मिलता है। स्टेब्लिश किया गया था इसको 1975 में, और ये एक तरीके से काफी जो रेयर वाइल्ड बफेलो हैं जो आप लोग यहाँ पर पिक्चर में भी देख सकते हैं, इस तरीके की यहाँ पर ये पाई जाती हैं वाइल्ड बफेलो। एक तो आप लोग घरों में भैंस बकरियां पालते हैं या गाय वगैरह, एक होता है जो जंगल में रहती है, ठीक है। तो जो वाइल्ड बफेलो है वहां पर उसके लिए काफी फेमस है। इंद्रावती नेशनल पार्क यहाँ पर फाइनेस्ट और मोस्ट फेमस वाइल्ड पार्क है यहाँ पर छत्तीसगढ़ का, तो इसके लिए भी इसको जाना जाता है। लोकेशन यहाँ पर ये छत्तीसगढ़ स्टेट के अंदर लगभग आप लोग देखते हैं यहाँ पर ये लोकेशन है जहां पर ये आप लोगों को देखने को मिलता है। आगे चलते हैं, नेक्स्ट जो News है यहाँ पर ये प्रेशर ग्रुप यानी कि इंटरेस्ट ग्रुप भी इसको नॉर्मली बोला जाता है, इसके बारे में बात की जा रही है। प्रेशर ग्रुप क्या होता है, एक तरीके से मान लीजिए आप लोग बात करें किसी पर्टिकुलर किसान यूनियन के बारे में, अगर किसानों को उनकी लागत का पैसा नहीं मिल रहा है या किसानों के ऊपर कोई अत्याचार किया जा रहा है, कहीं पर बाढ़ वगैरह आ गई उनको वहां पर उसका कंपनसेशन नहीं दिया जा रहा है, तो जो उसकी आवाज उठाता है उसको बोलते हैं नॉर्मली प्रेशर ग्रुप। और ये कोई पॉलिटिकल ग्रुप नहीं होता है, यानी कि ये इलेक्शन नहीं लड़ता है, ये बस गवर्नमेंट की जो पॉलिसीज हैं उसके बारे में अवेयरनेस फैलाने का काम करता है और उसी के साथ में उन पॉलिसीज को कैसे इफेक्टिवली यूटिलाइज किया जा सकता है उसके बारे में बात करता है, ठीक है। तो ये प्रेशर ग्रुप एक तरीके से नॉन पॉलिटिकल ग्रुप होता है जो कहीं ना कहीं इन्फ्लुएंस करता है काफी बड़ी जनता को, और खासकर ये सिचुएशन क्रिएट करता है कि हाँ जनता को उसका फायदा मिलता रहे। प्रेशर ग्रुप जो ओरिजिनेट हुआ था किस कंट्री में ओरिजिनेट हुआ था ये आप लोगों को बताना है। प्रेशर ग्रुप को एक क्या दो नाम से और पुकारा जाता है ये आप लोगों को बताना है। ऑल इंडिया किसान सभा ये किस तरीके के प्रेशर ग्रुप के अंदर में आता है, ये सारी इंफॉर्मेशन डिटेल में यहाँ पर डिस्कस की गई है, तो लेक्चर को जाकर देखेगा, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक प्रोवाइड करा दूंगा। और यहाँ पर ये ऐसे क्वेश्चन नॉर्मली कई बार पूछ लिए जाते हैं जो कि आप लोगों को पता होने चाहिए। ओके, आइए अब आगे बढ़ते हैं। आज एक बार रिव्यू कर लेते हैं, इसके बाद में आज का आप लोगों का क्विज होगा, इससे पता चलेगा कितने अच्छे से आप लोगों ने लेक्चर सुना है। ओके, और बाकी जो अभी रिसेंटली जो ये अभी रिसेंटली जो मार्क्स हैं वो सारे रिवील यहाँ पर हो गए हैं। तो अगर आप लोग मार्क्स देखना चाहते हैं तो टॉपर्स के मार्क्स वो सारे यहाँ पर शेयर कर दिए गए हैं टेलीग्राम पे भी और फेसबुक पर भी, तो आप लोग जाकर इसको देख सकते हैं, डाउनलोड कर लीजिए, एक आप लोग आइडिया लगा सकते हैं किस तरीके से आप लोगों को प्रिपरेशन करनी है। जलियांवाला बाग मैसेकर के बारे में जाना, एक क्विज था उसका आंसर आप लोगों को देखने को मिला। नेक्स्ट यहाँ पर यूनिसेफ की रिपोर्ट बांग्लादेश से रिलेटेड वो हम लोगों ने समझी। नेक्स्ट हम लोगों ने यहाँ पर हमारी फुटबॉलर टीम बात कर रहे थे यहाँ पर कि वो क्वालिफाई नहीं कर पाई ओलंपिक के लिए, ये हम लोगों ने जाना। मसूद अजहर को घसीटा जाएगा यूएन टैग के साथ में जल्दी ही। ये यहाँ पर केमिकल को कैसे फाइंड किया जा सकता है जल्दी उसका पता लगाया जाने की बात की जा रही है। YouTube एक ग्रोइंग इंडस्ट्री है हमारी कंट्री में और काफी फायदा पहुंचा रही है और मैक्सिमम जनता इसको यूज कर रही है। ये क्वेश्चन के आंसर शानदार तरीके से आप लोगों के द्वारा दिए गए, ये आप लोगों को पता होना चाहिए। अच्छा, YouTube जो है वो किस कंट्री की कंपनी है ये आप लोगों को पता है? कंट्री का नाम कम से कम आप लोगों को पता होना चाहिए ये, और कब इसको स्टार्ट किया गया था, इसकी हिस्ट्री पढ़िए जो आप लोगों को इतना फायदा पहुंचा रही है। लेक्चर वगैरह आप लोग देख रहे हैं बिना किसी टेंशन के घर पर बैठे हुए, इसके बारे में थोड़ा जाकर पढ़िएगा। नेक्स्ट हम लोगों ने यहाँ पर विकिलीक्स फाउंडर यहाँ पर संघ के बारे में जाना जो कि अभी यहाँ पर घसीटे जा रहे हैं, इनको वहां से निकाल दिया गया है, तो देखते हैं क्या कंडीशन बनती है। वेस्ट बंगाल और यहाँ पर मूवी के बारे में जाना जो कि बैन कर दी गई थी। नेक्स्ट यहाँ पर जो बात की जा रही है, अच्छा हाँ एक क्वेश्चन यहाँ पर और बन जाता है, बात की जा रही है यहाँ पर इस मूवी के बारे में राइट टू फ्रीडम, ठीक है। तो राइट टू फ्रीडम हमारा फंडामेंटल राइट है, right to freedom and speech and expression, ये कौन से आर्टिकल के तहत आता है, हमारे संविधान में कौन सा आर्टिकल है, यहाँ पर जाकर थोड़ा सा रिवीजन कर लीजिएगा। इंडिया और पाकिस्तान के रिलेशन की बात हम लोगों ने की। नेक्स्ट इन्फॉर्मेशन यहाँ पर ये इंडिया और नेपाल के बारे में बात की गई, ये भी काफी इंपॉर्टेंट थी। इसके अलावा हम लोगों ने अवार्ड के बारे में जाना जो कि ये जो कि सारावती समन अवार्ड था। नेक्स्ट हम लोगों ने यहाँ पर एक पॉलिटिशियन के एम मनी के बारे में जाना। इसी के साथ आप लोगों के सामने था यहाँ पर आज का नेशनल पार्क और ये था आप लोगों का पॉलिटिकल रिवीजन जो कि आप लोगों को जाकर रिवाइज करना है। अब नजर डालते हैं आज के क्विज के ऊपर। नेक्स्ट यहाँ पर आप लोगों को बताना है कौन सी जो ऑर्गेनाइजेशन है उसके द्वारा यहाँ पर रिलीज की गई है एक रिपोर्ट जिसमें बोला गया कि बांग्लादेश के 64 जो डिस्ट्रिक्ट हैं यहाँ पर काफी खतरनाक सिचुएशन में आज के डेट में है, फ्लड, साइक्लोन या फिर सूखे की वजह से। YouTube की जो सीईओ है वो कौन है जिनके द्वारा इंफॉर्मेशन दी गई है कि आज की डेट में इंडिया एक फास्टेस्ट ग्रोइंग YouTube की मार्केट बन चुका है। यहाँ पर कौन सी कंट्री के साइंटिस्ट के द्वारा अभी स्मार्टफोन साइज की डिवाइस डेवलप की गई है जो कि डेंजरस खतरनाक केमिकल का पता लगा जा सकेगा, वो भी वो भी बहुत ही जल्दी बिना किसी टेंशन के। इसके अलावा यहाँ पर बात की जा रही है एयर डिलीवरी सर्विस जो कि विंग गूगल के अंदर में आती है। गूगल की पेरेंट कंपनी कौन सी है जिसके द्वारा अभी ये एक तरीके से एक्सपेरिमेंट किया गया ऑस्ट्रेलिया के अंदर इस सर्विस को प्रोवाइड कराने का। असांग ऑस्ट्रेलियन बोर्न ये फाउंडर है किस पर्टिकुलर कंपनी के जो कि ऑर्गेनाइजेशन यहाँ पर प्रोवाइड कराती है इंफॉर्मेशन डेटा के बारे में। पाकिस्तानी हाई कमिश्नर के द्वारा अभी बोला गया है 222 जो पिलग्रिमेज है यहाँ पर वो हमारी कंट्री की यहाँ पर इंजॉय कर पाएंगे। तो ये कौन सा फेस्टिवल है जो सेलिब्रेट किया जा रहा है यहाँ पर?
दो सौ बाईस नहीं सॉरी दो हज़ार दो हज़ार दो सौ, ठीक है ना। तो ये कौन सी कंट्री में यहाँ पर वो सॉरी कौन सा फेस्टिवल है जहाँ पर सेलिब्रेट करने की बात की जा रही है। यहाँ पर इंद्रावती नेशनल पार्क कहाँ पर लोकेटेड है ये आप लोगों को बताना है, राज्य का नाम। तो ये था टोटल आज का डिस्कशन। आई होप कि आप लोगों को लेक्चर पसंद आएगा। मॉर्निंग में मिलते हैं क्वेश्चन की वीडियो के साथ में। एंजॉय करते रहिए, प्रैक्टिस करते रहिए और अपनी नॉलेज को बढ़ाते रहिए। और कभी भी नॉलेज बांटने से घटती नहीं है, इसलिए जब भी आप लोगों को टाइम मिले किसी को पढ़ा दीजिए तो सामने वाले का भला होगा और आपका तो भला होगा ही होगा। इसी के साथ में आसपास सफाई रखिए, पानी और पेड़ पौधों को सेव कीजिए, पॉलिथीन और प्लास्टिक वगैरह बिल्कुल यूज नहीं करना है। तो बड़ों को नमस्ते, छोटों को प्यार, छोटी सी लाइफ एंजॉय करो यार। मिलता हूँ नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए जय हिंद।